डेली वर्ल पब्लिक स्कूल, इंडियास नंबर वन इमर्जिंग स्कूल, जहां है काडमेक्स, स्पोर्ट एंड परफॉर्मिंग आर्ट का बहतरीन कॉंबिनेशन अद्मिशिंस ओपन फ्रॉम प्री नर्सरी तु नाइज 25 मई से घरेलों उडानों का परिचालन बहाल होने जा रहा है आई ये जानते हैं कि हवाई यात्रा के दोरान किन बातों का ध्यान रखना होगा यात्रियों को वेब चेकिन करने होगी और बोर्डिंग पास का प्रिंट साथ लाना होगा लगेज के लिए यात्री ऑनलाइन ही बैगेज टैग आइडिटिफिकेशन नमबर डाउनगोड कर ले चेकिन करते समय एक हैंड बैग और एक चेकिन बैगेज लाने की अनुमर्णी होगी यात्री आधिकारी गाड़ी से ही दो घंटे पहले एरपोर्ट पहुँचे एरपोर्ट पर बेस मास और गलब्स पहनना ज़रूरी है साथ ही बोर्डिंग पास, बैगेज टैग्स, तुरंट चेकिन के लिए तयार रहना चाहिए एरपोर्ट पर यात्रियों को थर्मल स्क्रीनिंग स्टेशन से गुजरना होगा उन यात्रियों को यात्रा से रोका जाएगा, तिने बुखार या उनके शरीर का तापमान अधिक होगा यहीं उनका आरोगी सेत्व एप पर स्टेटस भी चेक किया जाएगा एप डाउनलोड नहीं होने पर दूसरे काउंटर पर भेज कर एप डाउनलोड कराया जाएगा अगर किसी यात्री या स्टाफ में संक्रमन का किसी तरह का कोई लक्षन मिलता है या आरोगी सेत्व एप पर उस व्यक्ति का ग्रीन सिगनल नहीं मिल रहा है तो ऐसे व्यक्ति को एएरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग में दाखी होने की अनुमती नहीं दी जाएगी यात्री की सेहर ठीक रहने पर उन्हें बैगिस ड्रॉप काउंटर पर भेजा जाएगा बैग स्टैग प्रिंट होने के बाद रस्तीर देने की बजाएए एसेमेस के जरीए यात्री को भेजा जाएगा यहीं पर यात्री को काउंटर की दिवार की दूसरी ओर से एरलाइन स्टाफ को अपना PNR नंबर दिखाना होगा प्लाइट में एंटर करने से पहले यात्रीयों को सेफ्टी कित लेना होगा जिसमें सेनकाइजर, पेजश शिल्ड और सर्जिकल मास्क होगा डिपार्टिर एरिया में यात्रीयों को सेनिटाइजेशन प्रोटोकॉल और सोशल डिस्टेंसिं का धियान रखना होगा प्लाइजेशन प्लाइब का एंटरीयों को से पहले कित लेएजर प्लाइजेशन प्लाइजेशन प्लाइजर अज़ा होगा